हेलो नमस्कार, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का Guru Ghantal में। और इस वीडियो में हम 2 फरवरी 2021 के इंपॉर्टेंट current affairs को रिव्यू करने जा रहे हैं। शुरू करते हैं आज का सफर। सबसे पहला खबर ये है कि स्मृति ईरानी, जो कि सास भी कभी बहू की जो तुलसी हुआ करती थी, अब ये यूनियन टेक्सटाइल मिनिस्टर रहे हैं स्मृति ईरानी। इन्होंने आठवां international India international six silk fair को इनॉग्रेट किया, जो कि 31 जनवरी 2021 को मनाया गया वर्चुअल पोर्टल के थ्रू। पाँच दिन ये इवेंट चला ताकि हिंदुस्तान में आपका सिल्क के प्रोडक्शन को, सिल्क के महत्ता को लोगों को बताया जा सके, लोगों को अवेयर किया जा सके। ठीक है, more than 200 overseas buyers and equal number of their representation in India are participating to interact with more than 100 renowned and big Indian companies manufacturing and trading silk and silk blended product. और इस इंटरनेशनल सिल्क फेयर में करीब करीब 200 ओवरसीज बायर, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड से जो लोग सिल्क खरीदते हैं हिंदुस्तान से, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया और इंटरैक्ट किया 100 बड़ी कंपनियों से जो कि सिल्क की ट्रेडिंग करते हैं या सिल्क के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते हैं। तो याद रखिएगा, इस बार का आठवां इंटरनेशनल सिल्क फेयर अनाउंस किया गया virtually by Smriti Irani, union textiles minister. Indian American Bhavya Lal जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रही हैं, ये एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ बनी है नासा की। इनको एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ बनाया गया है नासा का। देखिए वो दिन दूर नहीं है जिस दिन कोई इंडियन अमेरिकन अमेरिका का राष्ट्रपति बनेगा। कमला हैरिस तो बनी गई हैं वाइस प्रेसिडेंट, जल्दी हम भी अमेरिका में हुकूमत करेंगे। And she served as a member of the Biden presidential transition agency review team for the agency and oversaw the agency transition under the administration of President Joe Biden. जो इस वक्त पाकिस्तान सॉरी यूएसए के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन, उनकी Biden presidential transition agency review में ये सर्व कर चुकी हैं। ठीक है, and Lal brings extensive experience in engineering and space technology. खतरनाक एक्सपीरियंस है इनको इंजीनियरिंग में और स्पेस टेक्नोलॉजी में, और रिसर्च स्टाफ के तौर पर काम भी कर चुकी हैं, सर्व कर चुकी हैं एज अ मेंबर के तौर पर at the Institute for Defence Analysis Science and Technology Policy Institute from 15 साल इन्होंने अपनी सर्विस दी है। किसे? Institute for Defence Analysis Science and Technology Policy Institutes, 2005 से 2020, और अब ये एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ बनी है नासा की। ओके, तो बड़ी खतरनाक न्यूज़, बड़ी खबर कि म्यांमार में आर्मी ने तख्ता पलट कर दिया है, कूप कर दिया है। आउंग सान सुई की को डिटेन कर दिया गया है आर्मी के द्वारा, और अब म्यांमार में आर्मी का रूल लग गया है। ठीक है, स्टेट की काउंसलर जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रही हैं, आउंग सान सुई की, इनको आर्मी के द्वारा हटा दिया गया है। प्रेसिडेंट विन माइंट को हटा दिया गया है जो भी रूलिंग पार्टी के थे, ठीक है। म्यांमार की जो मिलिट्री है उसने ये स्टेप इसलिए लिया because they declared the November 2000 Myanmar general election result fraudulent, क्योंकि इन्होंने कहा कि मिलिट्री से जब पूछा गया कि कूप क्यों किया गया है तो मिलिट्री ने रीज़न दिया कि नवंबर 2020 में जो म्यांमार का जनरल इलेक्शन हुआ था वो फ्रॉड था, जिनमें आपका ये जो आउंग सान सुई की थी वो जीतनी, लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली, वो एक तरह का फ्रॉड था, इसीलिए आर्मी ने यहाँ पर तख्ता पलट कर दिया। और आर्मी ने जो मिलिट्री है उन्होंने मिलिट्री चीफ मिंग आउंग लियांग को सत्ता सौंप दी है। आने वाले एक साल तक इमरजेंसी लगी रहेगी म्यांमार में, ठीक है। एंड द माइंड स्वी आपका एक्टिंग प्रेसिडेंट के तौर पर काम करेंगे जो कि फॉर्मर जनरल हैं नेक्स्ट ईयर तक। और ये तीसरी बार म्यांमार में कूप हुआ है, तख्ता पलट हुआ है। इसके पहले उन्नीस सौ बासठ में भी और 1990 में भी दो बार म्यांमार में तख्ता पलट किया जा चुका है। म्यांमार जिसकी कैपिटल है नेपिडॉ, हिंदुस्तान का पड़ोसी मुल्क है। चीफ ऑफ वियतनाम तीसरी बार चुने गए ग्वेन फू त्रोंग। तो नाम भी इनके बड़े अजीब अजीब होते हैं, जुबान नहीं टूटती है, ठीक है। छिहत्तर साल के कम्युनिटी पार्टी ऑफ वियतनाम के सेक्रेटरी जनरल ग्वेन फ्यू त्रोंग तीसरी बार पाँच साल के लिए चीफ ऑफ वियतनाम चुने गए हैं, ठीक है। ये 2011 से इस पोस्ट को सर्व कर रहे हैं, ठीक है। और इन्हें इलेक्शन लड़ने के लिए एग्जम्पशन दिया गया है, छूट दिया गया है। ये पैंसठ साल की लिमिट पार कर चुके हैं मगर फिर भी इन्हें छूट दिया गया है। और 2018 से ये वियतनाम के प्रेसिडेंट रहे हैं। वियतनाम में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है, which means that the country does not have a single strong man at the apex. Communist government है, इसीलिए आप नहीं कह सकते कि कोई सिंगल इंसान पूरे के पूरे एपेक्स पे बैठा होगा। उत्तराखंड ने सेटअप किया है बोटेनिकल गार्डन ताकि शिवालिक रेंज, जो शिवालिक माउंटेन है, उनके स्पीसेस को कंजर्व किया जा सके नैनीताल जिले में। और इसका नाम है, इस बोटेनिकल गार्डन का नाम है शिवालिक आर्बोरिटम, ठीक है, जिसमें करीब करीब 210 तरह के ट्रीज को कंजर्व किया जाएगा जो कि शिवालिक रेंज ऑफ हिमालयाज में पाए जाते हैं।
और लोगों को एजुकेशन दिया जाएगा नेचर के प्रति, ताकि लोग इमोशनल कनेक्शन फील कर पाएँ पेड़ों के साथ और उनको कंजर्व करने के बारे में सोचें। इसके अलावा the facilities will showcase information like scientific information about particular species. किसी पर्टिकुलर स्पीसीज के बारे में साइंटिफिक इंफॉर्मेशन दी जाएगी, उसके कल्चरल सिग्निफिकेंस के बारे में बताया जाएगा, उसके मेडिसिनल यूज़ के बारे में बताया जाएगा, किस ओरिजिन, किस कंट्री में उसका ओरिजिन हुआ, इन सब के बारे में इस बोटानिकल गार्डन में बताया जाएगा जो कि नैनीताल में बनाया गया है। फेसबुक ने अपॉइंट किया है हेनरी मोनिज को as it first chief compliance officer. ठीक है, फर्स्ट चीफ कंप्लायंस ऑफिसर कौन बने हैं फेसबुक के? हेनरी मोनिज। अनीश शाह को अपॉइंट किया गया है नया चेयरमैन महिंद्रा फाइनेंस का। ये जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं इनका नाम अनीश शाह है और ये महिंद्रा फाइनेंस के नए चेयरमैन के तौर पर नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, और इससे पहले धनंजय मुंगले थे, उनको सरपास कर कर अमित अनीश शाह नए चेयरमैन बने हैं महिंद्रा फाइनेंस के। एशिया ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप पहली बार जो कि you know मतलब किया गया क्योंकि कोविड वायरस फैला हुआ है। इंडिया ने टॉप किया मेडल की टैली लिस्ट में, ठीक है, जो कि कुवैत शूटिंग फेडरेशन के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। 24 मेंबर ने, 24 इंडियन मेंबर्स ने, एथलीट्स ने इंडियन शूटिंग कंटिंजेंट में पार्टिसिपेट किया इंडिया की तरफ से और करीब करीब 11 मेडल जीते, 4 गोल्ड, 2 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल जीते। 274 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया अक्रॉस 22 नेशन, मतलब 22 मुल्कों से करीब करीब 274 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया। हिंदुस्तान से 24 मेंबर्स ने पार्टिसिपेट किया और हिंदुस्तान ने टॉप किया टैली लिस्ट में, मेडल टैली में। तमिलनाडु ने तमिलनाडु ने बीट किया बड़ौदा को और Syed Mushtaq Ali T twenty trophy पर कब्जा हो गया तमिलनाडु का। और सरदार पटेल स्टेडियम, जिसको कि अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम भी कहते हैं, मोटेरा स्टेडियम भी कहते हैं, वहाँ पर यह मैच खेला गया। ठीक है, तमिलनाडु टीम को लीड कर रहे थे दिनेश कार्तिक और इस बार का तमिलनाडु ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीता बड़ौदा को हरा के। वर्ल्ड वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है हर साल, ताकि लोगों को अवेयर किया जा सके वेटलैंड के बारे में। इस बार का थीम था वेटलैंड्स एंड वाटर। ठीक है, 50 साल पूरे हुए of the convention of wetland को। आ, दो फरवरी 1971 को कन्वेंशन ऑन वेटलैंड अडॉप्ट किया गया था in the Iranian city of Ramsar. Ramsar wetland के बारे में आप लोगों ने सुना होगा और पहली बार वर्ल्ड वेटलैंड डे उन्नीस से मनाना शुरू किया गया। इंडियन कोस्ट गार्ड ने अपना पैंतालीसवां रेजिंग डे मनाया। एक फरवरी को, एक फरवरी 1977 को आईसीजी बनी, ठीक है। एक एक्ट पास हुआ पार्लियामेंट में, इंडियन कोस्ट गार्ड एक्ट 1971, और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर ऑपरेट करती है, ठीक है। एक सौ छप्पन शिप गए, बावन एयरक्राफ्ट गए, ठीक है, और टारगेट है 200 शिप का एंड 80 एयरक्राफ्ट का 2025 तक। यूएन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने कंफर्म किया है कि 2020 का जो साल था वो वर्स्ट ईयर रहा रिकॉर्ड में, ठीक है। बट ऑब्वियस है, कोविड नाइन्टीन था, लोग अपने घरों से बाहर निकले नहीं, टूरिज्म हुआ नहीं। तो यूएनडब्ल्यूटीओ ने कहा कि करीब करीब एक दशमलव तीन ट्रिलियन डॉलर का लॉस हुआ इस साल, ठीक है, मतलब 2009 के मुकाबले 11 गुना ज़्यादा लॉस हुआ इस बार टूरिज्म को। तो दोस्तों इतनी सी कहानी थी, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। दबाकर लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.